सब्सक्राइब कीजिए government jobs academy channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं राम मिश्रा फिर से आपका स्वागत करता हूं गवर्नमेंट जॉब एकेडमी में। तो दोस्तों, हम लोग अर्थालंकार पढ़ रहे हैं, जिसमें इससे पहली वाली वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उसमें हमने क्या पढ़ा? उपमा अलंकार पढ़ा। उपमा अलंकार में हमने उसके चारों पद पढ़े, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। उसके बाद हमने क्या पढ़ा? उसके भेद पढ़े। कितने भेद होते हैं? तीन प्रकार के, पूर्णोपमा, लुप्तोपमा, मालोपमा। उसके उदाहरण देखे। वहां तक कोई आपको संशय या डाउट नहीं होना चाहिए, और होगा भी तो आप मुझे कमेंट में बताएं। अब आज हम शुरू करेंगे उपमा के बाद रूपक अलंकार की। रूपक अलंकार अर्थालंकार का ही दूसरा है, कौन सा अलंकार? रूपक अलंकार। तो दोस्तों, सबसे पहले इसे हमको समझना है कि रूपक अलंकार है क्या, इसकी परिभाषा क्या है। इसमें जहां गुण रूप स्वभाव की इतनी समीपता हो कि उसका भेद करना ही मुश्किल हो जाए, उसका भेद ना हो। जैसे दो भेद होता है तो हम उसकी तुलना करते हैं। उपमा में हम क्या कर रहे थे? तुलना कर रहे थे। यहाँ तुलना नहीं की जाएगी, शब्द ही दूसरे के ऊपर इतना अभिन्न रहेगा, इतना पास रहेगा कि ये पता ही नहीं चलेगा अलग अलग करने पर। जैसे अलग करेंगे उस शब्द का अस्तित्व दूसरा खत्म हो जाएगा। तो रूपक अलंकार क्या है? जहां गुण स्वभाव की अत्यधिक समानता के कारण प्रस्तुत का अप्रस्तुत में विभेद न हो, प्रस्तुत का अप्रस्तुत से विभेद न हो, प्रस्तुत और अप्रस्तुत में विभेद न किए जा सके, विभेद न हो, प्रस्तुत और अप्रस्तुत में विभेद न हो। तो जब हम इसका उदाहरण समझेंगे तो ये हमको कंप्लीट हो जाएगा कैसे। तो सबसे बढ़िया उदाहरण है भगवान कृष्ण का लेते हैं, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूँ। क्या ले हूँ? चंद्र खिलौना। मैया मैं तो चंद्र खिलौना लय हो। अब दोस्तों आप ये देखो, अगर यही बताया जाता चांद सा खिलौना तो वो तुलना हो जाती। चांद सा खिलौना नहीं चाहिए, चांद वाला चांद खिलौना ही चाहिए, चंद्र खिलौना ही चाहिए। इसमें विभेद नहीं है, इसमें क्या है, विभेद नहीं है, इसमें हम विभेद नहीं कर सकते। हमको चंद्र खिलौना ही चाहिए, चांद जैसा नहीं चाहिए, चंद्र खिलौना ही चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, आप बस यही ध्यान देना, रूपक अलंकार में जिसमें जो पद हो वो प्रस्तुत और अप्रस्तुत में विभेद ना हो सके। जैसे खिलौना प्रस्तुत है, चंद्र अप्रस्तुत है, लेकिन उसका विभेद नहीं होना चाहिए, प्रस्तुत का अप्रस्तुत में विभेद नहीं होना चाहिए। एक उदाहरण और लेते हैं तब समझते हैं। दूसरा उदाहरण हम लेते हैं इसका, आपने सुना ही होगा, राम रतन धन पायो मूवी बनी होगी, बनी है ना, देखे ही होंगे। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। अब यहाँ मुझे क्या मिला, राम रूपी रतन नहीं मिला, राम रतन ही धन मिल गया, राम रतन ही धन मिल गया। इसमें क्या है, विभेद नहीं कर सकते हम, विभेद नहीं कर सकते। हमको क्या मिला, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, राम रतन ही धन के रूप में मिल गया। तो यहाँ क्या हो गया, रूपक अलंकार। फिर से आपको बताता हूँ, किसी प्रकार कोई डाउट या संशय आपको नहीं होना चाहिए। जहाँ भी आपको दिखे ये दोनों शब्द योजक चिन्ह लगे हुए हैं, योजक चिन्ह इसमें लगे हुए हैं, जरूरी नहीं कि योजक चिन्ह लगे हुए हैं, मोस्टली आपको बता दिया जाता है कि जहाँ योजक चिन्ह लगे हुए हों वहाँ रूपक अलंकार होगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, आपको ऐसे ट्रिक से नहीं पढ़ना है। ट्रिक में क्या होगा, आप ट्रिक देख लिए, योजक शब्द लगा दिए और पता चला वहाँ दूसरा अलंकार था। तो आपको शब्द समझना है, ट्रिक उसके बाद देखना है, पहले अर्थ समझना है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, तो राम रतन को हम अलग नहीं कर सकते, तो ये हमारा कौन सा अलंकार हो गया, रूपक अलंकार हो गया। चलिए तीसरा एक उदाहरण और देख लेते हैं। तीसरा उदाहरण देख लेते हैं। चरण कमल बंदों हरिराई।
तो यहाँ जो चरण कमल है, चरण कमल, इसमें हम विभेद नहीं कर सकते। चरण रूपी कमल नहीं है, कमल ही चरण है। तो यहाँ क्या हो गया? रूपक अलंकार हो गया। तो बहुत ही इजी है, बहुत ही सरल है, आप एग्जाम में देखते ही पहचान जाएंगे और उसे क्लिक कर देंगे, आपके मार्क्स फिक्स हो गए। तो रूपक अलंकार हो गया, इसके पहले उपमा अलंकार हो गया। अब हम क्या पढ़ेंगे? उत्प्रेक्षा अलंकार पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? उत्प्रेक्षा अलंकार। चलिए इसको इरेज करते हैं और अब तीसरा स्टार्ट करते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार। तीसरा अलंकार पढ़ेंगे कौन सा? उत्प्रेक्षा अलंकार। दोस्तों फिर मैं आपको बता रहा हूँ, आपको भगना नहीं है इससे। जब आप बिल्कुल एग्जैक्ट उसकी टोन पकड़ लेंगे, कहाँ से स्टार्ट हो रहा है उसका बिल्कुल क्या बोलते हैं मेन पॉइंट पकड़ लेंगे, उसी के आगे सीक्वेंस वाइज चल रहा है। जैसे उपमा हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा हो गया। उपमा में क्या था? उपमा में था कि हम एक की तुलना दूसरे से कर रहे थे। रूपक में क्या था कि इतनी समीपता थी अर्थ में, शब्द में, हम उसका विभेद नहीं कर सकते हैं। विभेद कर देंगे तो उसका अर्थ अलग हो जाएगा, तब वो तुलना हो जाएगी। वहाँ रूपक हो गया। उत्प्रेक्षा क्या हो गया? जहाँ प्रस्तुत में अप्रस्तुत की संभावना व्यक्त की जाए, जहाँ प्रस्तुत में अप्रस्तुत की संभावना व्यक्त हो। क्या व्यक्त हो? प्रस्तुत में अप्रस्तुत की संभावना व्यक्त हो। इसमें दोस्तों एक ये होता है कि आप ट्रिक में समझ लें, जैसे मनु, जनु, जानो, मानो, मनहु आदि शब्द, आदि योजक शब्द लगे होंगे। ये शब्द इससे जुड़ा हुआ होगा। ये और ज़्यादा सरल है। इसमें आप जैसे ही देखेंगे मनु, जनु, जानो, मानो, मनहु, वहाँ पे आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। आपको इसमें बहुत आसानी हो जाएगी। जैसे मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ। उस काल माने क्रोध के, उस काल माने क्रोध के तन कांपने उनका लगा। जैसे मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर चला। चलिए मैं लिख के इसको डिस्कस करता हूं, फिर आप समझ जाएंगे। उदाहरण, उस काल माने क्रोध के तन उनका जलने लगा। उस काल माने क्रोध के तन उनका जलने लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर चला। देखिए दोस्तों, अब यहाँ प्रस्तुत से अप्रस्तुत कैसे है? यहाँ जो शरीर है, तन है, वो प्रस्तुत है। कैसे? जैसे आपको क्रोध आया, क्रोध आते ही आपकी भाव भंगिमा कैसी हो जाती है, बिल्कुल एकदम आंखें लाल हो जाएंगी, उसके बाद शरीर कांपने लगेगा। तो वही उन्होंने कहा कि ऐसा प्रसंग ही आया उस काल माने क्रोध के, उस समय ऐसी घटना हुई कि क्रोध के मारे हमारा शरीर जलने लगा। ये प्रस्तुत है। और अप्रस्तुत कैसे है? मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर चला। जैसे आप देखते हैं बिल्कुल नदी शांत बह रही है और हवा के तेज झोंके आए। जब हवा के तेज झोंके आते हैं तो पानी उठ के कैसे आता है? जब बीच में आप जाएंगे देखने, लोग बीच पे जाते हैं, सागर देखने जाते हैं, तो वहाँ वेग से जब पानी का बहाव आता है कितने हिलोरे लेता हुआ चलता है। तो यहाँ जो हवा के वेग से सोता हुआ सागर है, सागर दोस्तों अप्रस्तुत है, सागर यहाँ नहीं है। सामने क्या है? क्रोध से तन उनका जलने लगा, हमारा शरीर है। तो इसको दो अर्थ से समझेंगे। एक, अप्रस्तुत से संभावना व्यक्त हो किसकी? प्रस्तुत की, तो अप्रस्तुत से संभावना व्यक्त हो गई प्रस्तुत की। और दूसरा ट्रिक क्या है? मानो, शब्द क्या आया? मानो। मानो देखते ही हम किस पे क्लिक कर देंगे? उत्प्रेक्षा अलंकार पे, और हमारे नंबर मिल जाएंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं, कोई डाउट नहीं। चलो एक और उदाहरण ले लेते हैं जो बहुत प्रसिद्ध उदाहरण है। सोहत ओढ़े पीत पट, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोनी गाथ, मनहु नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। सबसे पहला तो आपको एग्जाम में यही देखना है, मनहु आ गया ना, मनहु आ गया तो आपका तुरंत ही पता चल गया कौन सा है, उत्प्रेक्षा अलंकार। और दूसरा इसको ऐसे समझ लेंगे कि सोहत ओढ़े पीतपट श्याम सलोने गात, भगवान श्याम ने, कृष्ण भगवान ने एक पीताम्बर पीला वस्त्र ओढ़ा हुआ है और वो पीला वस्त्र कैसे लग रहा है, मनहु नीलमणि शैल पर, जैसे नीलमणि पर्वत पे आतप पर्व प्रभात, जब सूर्य की पहली किरणें पड़ती हैं तो आप देखिए कैसे सुनहला हो जाता है। तो इसमें कवि वही बता रहा है कि भगवान कृष्ण पीताम्बर ओढ़े हुए ऐसे लग रहे हैं जैसे नीलमणि पर्वत पे सुबह की किरणें आई हों। दो तरीके से, एक तो हम समझ लिए कैसे इसके अर्थगत रूप से, ये हो गया उत्प्रेक्षा अलंकार, और दूसरा कैसे हम समझें कि मनौ मिल गया तो हमको ट्रिक भी जानना है और साथ ही साथ हमको उसका अर्थ भी समझना है। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ट्रिक हमेशा काम नहीं देती, ट्रिक भूल जाती है। जहाँ आपका प्रश्न स्टैंडर्ड हो जाएगा वहाँ आपको ट्रिक नहीं मिल पाएगी, इसलिए ट्रिक तो आप देखते रहिए, साथ साथ पूरा बिल्कुल विस्तृत हम आपको इसका कंफर्म करा देंगे, कहीं से भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये हमारा तीसरा अलंकार कंप्लीट हो गया। रूपक अलंकार के बाद उत्प्रेक्ष वो यमक सॉरी उपमा अलंकार पढ़े हम लोग, उपमा के बाद रूपक पढ़े और तीसरा उत्प्रेक्षा पढ़े। अब चौथे में हम वो लेके आएंगे, चौथा अलंकार आपका होगा संदेह और भ्रांतिमान पे। अगली वीडियो में संदेह और भ्रांतिमान कराएंगे। इसके बाद अतिशयोक्ति, अन्योक्ति, जो भी 16 है सीरियल वाइज हम आपका कंप्लीट कराएंगे। तो आज हम उत्प्रेक्षा अलंकार पे आपकी क्लास कंप्लीट करते हैं और अगली क्लास में मिलेंगे संदेह और भ्रांतिमान क्लास के साथ। दोस्तों मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, फिर मुलाकात होगी दूसरे वीडियो में। नमस्कार।